अस्सलाम वालेकुम, आप सभी को हमारे चैनल TAIK18 पर दिल से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि थर्ड पार्ट आप power BI data set PowerShell के थ्रू कैसे रिफ्रेश करेंगे। पिछले दो वीडियो मैंने इंग्लिश में बनाया हुआ है, आप जाके वो देख सकते हैं कि ये तो आप लॉगिन के साथ कर सकते हैं या तो फिर आप स्क्रिप्ट करके कर सकते हैं। ये तीसरा जो है आप सर्विस प्रिंसिपल Client Secret के साथ आप यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी बहुत बढ़िया चीज़ है, आप इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आपको आसानी रहे और क्लियर से समझ आए। ये रहा स्क्रिप्ट। पहले आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बता दूं, आप घबराएगा नहीं, आसान है, बिल्कुल सिंपल है यहाँ पे। तो पहला ये तो है आप अज्यूर में जाके आप अपना ऐप रजिस्टर करें और जो ऐप आप बना रहे हैं वो आप वर्कस्पेस को एज ए वर्कस्पेस एडमिन पर असाइन कर दें। उसके बाद आपको ये सारी चीज़ें करना पड़ेगा। एक तो है टेनेंट आईडी, दूसरा जो है एप्लीकेशन आईडी, जो आप एप्लीकेशन बनाएंगे ना उसका आईडी, तीसरा जो है आपका सीक्रेट वैल्यू, जो आप Client Secret बनाएंगे उसका Client Secret नहीं, उसका Client Secret का एक वैल्यू आता है। जैसा कि आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड रहता है ना, वो पासवर्ड जो है यहाँ पे एक वैल्यू रहता है, तो वो वैल्यू आप यहाँ पे लाएं। उसके बाद जो है ये तो रेगुलर रहेगा, ये तो ग्रुप आईडी मतलब workspace ID, dataset ID, आपका जो रिपोर्ट Dataset है उसका आईडी, ये सारी चीज़ें आप कैप्चर कर लेंगे। तो उसके बाद सिंपल सा स्टेप्स है। एक तो कनेक्ट सर्विस प्रिंसिपल, आप पासवर्ड यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे, convert to secure string secret value. ये जो आपने यहाँ पे सीक्रेट वैल्यू पासवर्ड लिया हुआ है उसको आप कन्वर्ट करेंगे as a plain text, hash force, ये सब हाइफन फोर्स, ये सब चीज़ें जो है स्टैंडर्ड है, तो आप ऐसे ही कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है क्रेडेंशियल्स यहाँ पे पास करेंगे, new hyphen object PS credentials and यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आ गया यहाँ पे। उसके बाद आप connect Power BI service account को सर्विस प्रिंसिपल के थ्रू क्रेडेंशियल्स पास करके टेनेंट आईडी पास करेंगे। ये करने पर आपको ऑटोमेटिक जो है पावरशेल स्क्रिप्ट के थ्रू से power BI सर्विस पर लॉगिन हो जाएगा। और उसके बाद आप हेडर्स क्रिएट करेंगे, ये गेट power BI access token, ये आपको टोकन मिल जाएगा। टोकन मिलने के बाद आप ये जो रिफ्रेश कर सकते हैं Dataset को इस वाले कमांड पर, ये तो $URI equal to https app.powerbi.com, ये v1.org v1.o my org groups, यहाँ पे आपको ग्रुप वर्कस्पेस आईडी देना है और यहाँ पे Dataset आईडी देना है और यहाँ पे रिफ्रेश कमांड। ये करने के बाद आपको इन्वोक करना है power BI rest method को URI, यहाँ पे URI headers पास करेंगे और उसके बाद मेथड पोस्ट वेरबोस। ये करने से आपको data set power BI service पर रिफ्रेश हो जाएगा। और फाइनली आपको ये जो कनेक्शन आपने ओपन किया हुआ है इसको आपको डिस्कनेक्ट करना है, तो disconnect power BI service account. तो ये कंप्लीट स्टेप है यहाँ पे, ये आप यूज़ करके आप आसानी से पावरशेल स्क्रिप्ट कमांड रन करके आप अपना Dataset को रिफ्रेश कर सकते हैं।
ये किस लिए यूज़फुल है? ताकि ऐसा कुछ आपका ETL job है जो आपको पता नहीं कि कब खत्म होगा, एक बार 1 आवर में होता है या तो फिर आपको हाफ एन आवर में होता है। आपको जब भी आप ये रिफ्रेश खत्म हुआ है उसके बाद आपको power BI dataset refresh करना है तो आप ये चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, ताकि आपका जो स्क्रिप्ट है आपने जो यूज़ किया हुआ है जो ETL job run करने के लिए, उसके बाद आप ये स्क्रिप्ट रन कर लेंगे तो आपका आसानी रहेगा। जैसा ही डेटा अपडेट होगा power BI भी रिफ्रेश हो जाएगा। तो अभी आपको डाउट रहेगा कि आप ये चीज़ें कहाँ से लेंगे। पहली बात तो है आप अजूर में कैसे रजिस्टर करेंगे, तो इसके लिए चलिए आप अजूर में जाके देखते हैं। ये बेसिकली फ्री है एक्चुअली। आप अपना ईमेल आईडी, आप बिजनेस ईमेल आईडी आप यूज़ कर सकते हैं। portal.azure.com पे आप लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे होम पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करें ऐप रजिस्ट्रेशन पे। मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, तो आप इसके अंदर आप कैसे रजिस्टर करेंगे तो आप वो भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है PBI dataset refresh shell. यहाँ पे आप जो ऐप बना हुआ है उस पर आप क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आप ये सारी चीज़ें ओपन हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे पहला जो है आपका टेनेंट आईडी, टेनेंट आईडी आपको यहाँ एप्लीकेशन से ही मिल जाएगा। ये रहा आपका टेनेंट आईडी, तो यहाँ पे आप ये यूज़ कर सकते हैं। दूसरा रहा हमें क्लाइंट आईडी, जो एप्लीकेशन आईडी है वो भी आप ये यूज़ कर सकते हैं। ऐप आईडी जो है ना वही आपको क्लाइंट आईडी है। और उसके बाद जो रहा सीक्रेट वैल्यू, सीक्रेट वैल्यू के लिए आपको यहाँ पे सर्टिफिकेशन एंड सीक्रेट्स पे क्लिक करना है। ये आप क्लिक करेंगे ना तो आपको यहाँ पे जो भी आपने सीक्रेट्स क्लिक किया हुआ है, बनाया हुआ है, वो आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे ये वैल्यू जो है पहले बार जो आप क्रिएट करते हैं ना वहीं पे आपको मिलेगा, उसके बाद आपको ये वैल्यू नज़र नहीं आएगा। तो इसीलिए आपको वो वैल्यू एक सिक्योरली आपको सेव करना पड़ेगा। अभी के लिए आप जैसे न्यू वैल्यू आप क्रिएट करना चाहेंगे तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। ये क्लिक करने के बाद आप इसका एक नाम दे दें और उसके बाद ये कितने में एक्सपायर होएगा, तो एग्जाम्पल 24 मंथ्स पे डाल दें कि आप यहाँ पे नाम दे देंगे ना, जैसे ही आप ऐड करेंगे तो यहाँ पे आपको वो नाम ऐड हो जाएगा और एक्सपायरी डेट भी आएगा, यहाँ पे वैल्यू आ जाएगा और यहाँ पे सीक्रेट आईडी भी आ जाएगा। आपको ये वाला आईडी कॉपी नहीं करना है, बेसिकली आपको ये जो वाला वैल्यू है ना ये आपको कॉपी करके यहाँ पे डालना है, ठीक है। और रही बात आपका ग्रुप आईडी है, Dataset आईडी, ये तो रेगुलर है आपका, तो आप आसानी से ये वर्कस्पेस का आईडी तो आप कॉपी कर सकते हैं और यहाँ पे आप Dataset आईडी कॉपी कर सकते हैं। इसके लिए मान लीजिए एग्जांपल आप यहाँ पे ये कोविड-19 डैशबोर्ड के अंदर है, यहाँ पे आप यहाँ पे मोर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप सेटिंग्स पे चले गए तो ये जो एड्रेस बार में दिख रहा है ना, ये रहा आपका ग्रुप आईडी और ये रहा आपका Dataset आईडी। तो ये दोनों आप कॉपी करके आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। तो हमें मिल गया tenant ID, app ID, secret value, group ID, dataset ID, बस उतना ही सही। उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें आप ऐसी स्क्रिप्ट यूज़ करेंगे तो आपको Dataset ये आसानी से रिफ्रेश हो जाएगा।
तो ये रहे तीन वीडियोस, तीन स्टेप जो मैंने बनाए हुए हैं कि आप स्क्रिप्ट के थ्रू से power BI dataset कैसे आप रिफ्रेश कर सकते हैं। अगर आपको ये सीरीज पसंद आया तो आप इसको ज़रूर शेयर करें और इसको लाइक बटन ज़रूर प्रेस करें। आप अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या आप पहली बार इस चैनल को आए हुए हैं तो आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ आप भी अपने बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आपको नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहें। दूसरों तक शेयर कीजिएगा। सीखते रहिए, देखते रहिए, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।